मुझे लगता है मैंने एड्स बहुत कर लिए, अब मुझे फिल्मों में एक्टिंग करनी चाहिए, समझे? अरे देखो जरा मुझे, हीरो लगता हूँ हीरो, हाँ मुझे देश के वासी है जी, जितेश में कंगा बहती है अरे मैं किसके लिए बनाओ पता है, शेक्सपियर करने के लिए, नाम सुना है न, अरे अपना शेक्सपियर रहे बांगलो, क्या कर रहे है विलियम शेक्सपियर? अ क्या सवाना आ गया है, अरे इसको डायरेक्टर कौन मना है? दायलोग बाजी बंद करो और कफा हो जाए यहां से मैं दायलोग बाजी कर रहा हूँ खुद को स्टीवन स्पीलवक समझते हो अरे तुम्हारी यह जो एड है ना यह टाइटैनिक की तरह डूब जाएगी तुम्हें एक नमबर के फ्लॉप डिरेक्टर हो अपना बीमा जल्दी करा लो नहीं तो एड में कोई बनाना भी खिलाने नहीं आएगा हाँ और तुम क्या हो छोटुराम लंगूर की अलाद तुमने कभी अपनी शकल देखी है आइने में हाँ देखी है और अब आपिस तेखने जा रहा हूँ पर तुमें कभी नहीं दिखाऊं मॉंटी मिरी बात सुनो तू पूरी सर ये मान जाएगा मॉंटी हेई हेई मिरी बात सुनो ऐसे मौके बार बार नहीं आते हमें इसे कवाना नहीं चाहिए तो क्या करूँ याँ खड़े रहकर अपनी बेज़ेती सहूँ ये ना हो पाई भाईया वैसे मेरा हैस्टायल तो सही है न एकदम चाकास है देखो तुम इस एड़्विंट के हीरो हो और तुम जानते हो बंदरों को ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते दरो माज ये बंदर हर मौके पार चौका मारेगा ये हुई ना हीरो वाली बात मौन्टी कला सूख रहा है मुझे बहुत प्यास लगी है तो लगे जब प्यास पियो मंकी आप आओ जूम उठे पियो मंकी आप आओ जूम उठे स्यार हो ना पियो मंकी आप आओ जूम उठे हाँ शाम को बाहर जा रही हूँ, बहुत मज़ा आएगा मॉम, क्या हम मंकी रख सकते हैं? नहीं स्वीटाट, यह जंगल नहीं है हाँ मैं सुन रही हूँ हाँ, मैं बस अभी निकल रही हूँ, बस थोड़ी दिर में पहुँच आऊँगी पर मॉम, आपने कहा था, आप मुझे स्कूल में ट्रॉप करेंगी सॉरी बेबी, लेकिन मुझे बहुत सारे काम करने है, नया जॉब है, फिर क्रिस्नस की शॉपिंग है बहुत सारे रिस्पॉंसिबिलिटीज है, घर के लिए भी शॉपिंग करनी है स्क्रिप्ट रेड़ी है मुझे तो अच्छा लग रहा है, मैं जल्दी आ रही हूँ हाई हानी, क्या हुआ हानी, तुम बहुत जल्दी में हो गया, हूँ तो, ये एक कोट रूम ड्रामा है और इसमें एक दिशस्ट रिस्ट है ये वाला नहीं है, ये वाला ओके, हमारी प्रिंसेस को स्कूल से पिक अप करना मत भूला चलो, मैं तुम्हें स्कूल छोड़ देता हूँ, वनना तुम आज भी लेट हो जाओगी मैं तो तीन हफ्तों से प्रैक्टिस कर रही हूँ, इस बार कॉम्पेटिशन टाफ होगा तुम तो सिलिक्ट हो ही जाओगी, क्यूंकि तुम कैलिफोर्निया से हो ऐसा खुछ नहीं है हे, तुम कैलिफोर्निया से आए हो है न हाँ, मैं इथन हम पड़ोसी है, मैं हूँ ठेलर हाई आशली रिबेका हाई तुम आड़ोशन दे रहे हो हाँ, नहीं हाँ आल दे बेस ओके बाई, फिर मिलेंगे मतलब ये अफ़ास सच है कि मॉन्टी दमंकी बोल सकता है मैं जो कहता हूँ, सच कहता हूँ और सच के सिवाक कुछ ने कहता हूँ मॉन्टी तुम इस मंकी अप एड़ फिल्मे ही रो हो पर हमारे ओडियन्स जानना चाहती है कि मॉन्टी असल जिंदगी में कैसा है ऐसा है कि मैं उन एक्टर्स जैसा नहीं हूँ जो कहते है कि मैं आफ स्क्रीन बिल्कूल अलग लगता हूँ पर मैं तो कहूंगा कि मैं जैसा अपनी असली जिन्दगी में हूँ, वैसा ही स्क्रीन पर भी दिखाई देता हूँ क्या सच में? हाँ, मैं तो दिन राथ पानी के बदले मंकी अभी पीता हूँ पिछले हफते टॉयलेट में पानी नहीं था सोचा क्या करूँ, मंकी अब खुला और काम चला लिया मैं तो मेरी लाइफ मज़ेदार किस्सों से भरी हुई है मुझ पर एक फिल्म भी बन सकती है हुया, यकीन नहीं होता तो मैं जैकी चैन की तरह फाइटिंग भी कर सकता हूँ लेकिन क्या है कि मैंने अब तो कोई अक्शन फिल्म साइन नहीं की क्यूंके जैकी को मैं अपना गुरू मानता हूँ बेचारे के पेट पे लात क्यूं मारो मैं बहुत दयालू हूँ अच्छा तो बात क्या हो रहती हाँ, मैं रियल लाइफ में बिल्कुल वैसा हूँ जैसे स्क्रीन पर दिखाई देता हूँ तो तुम अपने स्टन्स खुद ही करते हूं, मॉंटी अरे इस जैनलिस्ट को कौन पकड़ के लाया आपको उस खुद ही करता हूँ अच्छा तुम ये सवाल टॉम प्रूस से भी पूछोगी क्या मैं समझ गई तो तुम्हें एक टॉकिंग मंकी होना और मंकी अपका फेस होना कैसा लगता है अब मैं क्या बताओं मेरी परवरिश एक जू में हुई जहां मैं अपनी माँ मेरे बड़े भाई और छोड़ी बेहनों के साथ रहता था और मुझे हमेशा शक था कि मैं अडॉप्टेड हूँ मैं हमेशा से ही कुछ अलग करना चाहता था तो एक दिन मेरी मा मुझे पाक में शेक्सपेर दिखाने ले गई ऐसा लगा जैसे हर कोई सोचता है कि उसके अच्छे दिन आएंगे मुझे महसूस हुआ कि मैंने आक्टर बनने के लिए चन लिया है जूलियट मेरी जान मैं तुमसे बेपना महबत करता हूँ जितनी किसी ने नहीं की होगी मैं तुमारे लिए चांद तारे तोड़ कर जमीन पर ला सकता हूँ मैं प्ले देखने हर रोज जाने लगा और मुझे प्ले का हर टाइलोग याद हो गया तुम मेरी जान हो तुम से बेरी हो मैं समझ गया मुझे में टैलेंग है हमें कोई जुदा नहीं कर सकता और तुमने इस तरह बोलना शुरू किया अब मैं अपनी ही तारीफ में क्या कहूँ पर तुमने तो सुनाई होगा कि नकल्ची बंदर बहुत अच्छी तरह नकल कर लिते और फिर वो दिन आया जिसने मेरी जिन्दे की बदल दी मा ने इस कठोर दुनिया से मुक्ती पाली मेरी मा बहुत सपोर्टिव थी वो हमिशा कहती थी कि अपने सपनों को साकार करो और ये भी कहती थी कि एक बात याद रखो ये पैसा, शोहरत तो आते जाते रहेंगे लेकिन फैमिली कभी नहीं पतलेगी अओ मांटी, मैं तो इमोशनिल होगा अरे पर आज तक इसका मतलब ही नहीं समझ मैं फेमस होने का है तो कोई बड़ा सा कांड करने का और मैडेम टुसर्ट में मस्त एक दब स्टैचू बन जाएगा हाँ, तो मैं क्या कह रहा था? हाँ, या, तो वक्त आ गया कि मैं उस दुनिया को छोड़ कर आगे बढ़ू अगर मैं जूम में रह जाता तो मेरा टैलेंट वेस्ट हो जाता तो बी और नट टु भी? और मैं टैनिस से मिला उसने मेरे टैलेंट को समझा और उसने मुझे वादा किया कि वो मुझे फिल्म स्टार बनाएगा हाँ, एकाष एक्षिंस करा रहा है ओ, मॉन्टी, तो मैं तुम्हें बता दू की, कपेलो ने फिल्म के लिए एक नई मंकी को साइन किया है कपेलो, मतलब कपेलो फिल्म्स वाला कपेलो हाँ, दी कपेलो फिल्म्स, बलकि इस मैग्सिम में उनका एक आर्टिकल भी आया है क्यों? तो मुझे बताओ, मॉन्टी, कि तुम क्यों नहीं सेलेक्ट हुए अब निकल, काम खताम बुराने 500,000 के नोट हजाम चला, मैं निकल रहा हूँ डेजी, जल्दी अंदर आओ मॉन्टी, मॉन्टी, रुको और तुभे तो मैं फेस्बुक पे भी पहचानने से इनकार कर दूँगा, समझी? हाँ कमान, बैलन्स करो हाथ उपर गुड वाओ ओके, क्लास ओबाव सी यू नेक्स्ट वीक तुम्हें ये ख़बर कैसे ने मिली के कपेलो एक मंकी पर पिचर बना रहा है? वो पिचर मुझे चाहिए, जल्दी मेरे एजन्ट को फोन लगाओ डेजी तुम्हें एजन्ट की क्या फरूरत, तुम्हारे पास मैं हो ना, तुम्हारा ट्रेनर मुझे ट्रेनर की ज़रूरत नहीं है, मेरी जान बन चुकी है, यह देखाँ, डूले शॉले डूले शॉले से क्या होगा? हमें कुछ ती नहीं लड़नी है इंसानों के एजन्स होते हैं, लेकिन तुम तो एक मंकी हो अरे कितने फेमस एनिमल्स के एजन्स होते हैं, जैसे स्टीवन सीगल बिल्कुल सही का, और वो हाइडिग्यूम का पती, क्या ना मरे उसका सील वो सब इंसान है मॉन्टी अचा तो स्नूब डॉग, वो बाव आओ, शोक्रो, वी यॉन्से, माइटकल जेफ वाक्स और कितने नाम गिनाओ, वो सब इंसान है और टाइगर वुड्स, वो कोई एनिमल नहीं है, वो भी इंसान है क्या पकारे हो यार, तुम कपेलों के अफिस में फोन करने वाले हो या नहीं मॉन्टी मैंने अल्रेडी, उनके कास्टिंग डिरेक्टर से बात की है उन्होंने मुझे साफ इंकार किया है, कि वो मंकी अपके अंबैसेडर के लिए तुम्हें कास्ट नहीं कर सकते, तुम प्लीज इसे समझने की कोशिश क्यों नहीं करते काट्टून वाला बंदर एक्टिंग कांसे करेगा, तुम उन्हें समझाओ उन्हें मेरी जरूरत है अरे मुझे सा एक्टिंग उसे पूरी दुनिया में नहीं मिलेगा, मैं स्टेज पर शेक्सपियर के प्लेस कर चुका हूँ यही तो तुमने उनके सिर्फ प्लेस देखे है, एक्टिंग नहीं की पटर पटर बैस मत करो, मेरे गुड़ लोक्स, मेरी अक्टिंग की टैलेंट और चामिंग परसनेलिटी के साथ, सूपरस्टर मेरे को ही बनना है रहे तुम फिलाल जेली बीन्स काओ, हो सकता है तुम्हें एनिमल प्लैनेट में होस्ट करने को मिल जाए चपार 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 चल बनकर, इतनी तनखो ले तो कुछ काम तो करो मैंने पहले तो तुम्हें कभी जॉगिंग करते नहीं देखा वो मैंने सोचा, फिटनेस पर घ्यांदेने काई इस लिए आज से शुरुबात कर दी क्या क्या थी वो मैंने साही किया ना कल करे सो आज कर, आज करे सो अभी येस, मुआ, हे, तुम्हारा दिन क्या करा अच्छा रहा, मेरा काम भी आओगे और मैं फेंड्स को भी मिली हे, सोफी कहा है मुझे लगा तुम पिकप ओ, नौ ओ, आज आज़ा, आज़ा, तुम पिकप, ओ, नौ ओ, आज़ा, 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 चलो घर चलते हैं, ओके प्लीज, हनी, आज़ा चली ऐसा दोबहरे कभी नहीं होगा अच्छा ऐसा क्या करूं, जैसे कुम खुश ओजओ अजर, आऌका दिन क्या सैरा? हाई डाई, आपका दून कएसा रहा? मेरा दिन अच्छा रहा यह तो बहुत खुश लग रही है हाँ काफी मनाना पड़ा मैं बहुत पूरी मॉम हूँ आगे आइडिया मैं कपेलों से कहूंगा कि वो मुझे अपनी फिल्म में ले ले मुझे कौन पसंद नहीं करेगा मैं तो अपना खुद का मन पसंद हूँ क्या वो अंदर है एक सेकिंड दरसुल वो अंदर नहीं है तुम उसे जल्दी ढूंडो ताकि मैं अपनी एडिया फिल्म कंप्लीट कर सकूँ मेरे दिमाग को पता है कि वो कहा होगा मैं अभी आजाओंगा मीटर चालू रखना ठीक है और अगर नहीं है तो मंकिया पालो से पाइसा ले लेना एए एंजल तुमसे इतने दिनों बाद मिलकर बहुत अच्छा लग रहा है अरे तुम्हारे चार बाल भी हुगा है कौन से लगाते हैं चप रहा हो एंजल लड़की का नाम है मैं हूं मौन्टी कल का सूपरस्टार और तुम्हारा दोस्त मेरा यार तुम यहाँ कैसे बहुचए अरे बेकार की बातों में क्यो टाइम वेस्ट करना तुम खोश हो जाओ क्योगे तुम्हारी निकलने वाली है मैं हूंगा तुम्हारा नेक्स ही रो ये क्या पक्वास है केज येस प्लीज टोंट फार मी क्या तुम मुझे प्लीज बताओगी ये मंकी अंदर कैसे आया क्या बोलती जिखनी मुझे इसके बारे में पता नहीं एंजी एंजी तुम्हारा विजन को क्या हो गया है सोचो एक मंकी को फिल्म में लोगे तो टंकी भर के पाइसा कमाऊगे फ्रश भी करोगे तो चिल्लर निकलेंगे तुम्हारा जाएगा है क्या पैसा, वाक, लोगों का भरोसा और मेरी इसत तुम्हें पता है मुझे कितने ओसकर्स मेले हैं तुम सेल्फ्लस नहीं हो सेल्फी? ले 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 सेल्फी ले ले रहे फेस्बुक पर डाल दो, बहुत लाइक्स मिलेंगे अपने साथ तुम्हारी में निकल पड़ेगी बक्वास बनकर और निकलो यहां से मैं अपना मंकी कम्प्यूटर से बना लूगा तो भीजान मंकी क्या कर पाएगा? मैं एक ट्रेंड एक्टर हूग कपोले? केट? येस? क्या तुम इस जेंटलमेन को बाहर का रासा दिखाओगी? तुम गलती कर्यर पता है कितनी बड़ी? इतनी! तुम मौका कवा रहे हो? बहुत पच्चता होगे बाद में? लेकिता क्यूट है मौन्टी, मुझे तुम से कुछ बात करनी है जारी मेरे दोड़्स, तुमारा टॉक टाइम खातम हो चुका है और अब मैं एक भी आइड नहीं करने वाला हूँ अब मौन्टी, बहुत महेंगा फोल था जल्दी से पकड़ो उसे मौन्टी, मौन्टी दुख जाओ मौन्टी, परी बारत तुनो दुका, दुका मौन्टी, दुका, मौन्टी, दुका मौन्टी, दुका, मौन्टी, दुका मौन्टी, दुका, मौन्टी, दुका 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 यहाँ गया वो टेस्मेंट बहुत हो गया मैं एक नया मंगी कास्ट कर रहा जाता हूँ जो इससे भी ज्यादा टेलेंटेड हो और जिसके अंदर जड़ा भी एटिचूड नहों समझ गये बाप रे कितने सारे टॉइज है और यहाँ पर इतना अंधेरा क्यों है यहाँ पर लोग चलते वलते नहीं है क्या क्या अंधे लोग काम करते हैं यह क्या था मेरे को जल्दी चुपना पड़ेगा यह वही डॉल हाउस है जो मिसिस एंट्रियूज ने ओर्डर किया है कौन है यह कौन है तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो तुम किसके लिए काम करते हो तुम्हें जुकाम हो गया है मुझे घुरना बंद करो तुम्हें यहाँ से निकालना होगा बाल बाल बचा ओहो आले सान घर में जाका चुपूंगा कुछ खास नहीं है तो ठीक है काम चला लूँगा तो यह है वो डॉल हाउस जो आज मिसेज एंड्रूस के घर पर डिलिवर करना है जो न्यू जर्सी में रहती है इस आसकर के लिए थैंक यू मैं जा रहा हूँ कॉफी पीने तुम सब इसे अच्छी तरह से बैक करके उनके घर पर ले जाना गुद लग कुछ दोर फोड़ मत करना कि अच्छी में किसी का पेट मंकी नहीं हूँ मैं सूपर स्टार हूँ अरे वाह तुम तो मंकी अप वाली स्टार हो ना अरे वाह बच्चा बच्चा मुझे जानता है ओडोग्रफ चाहिए बिटा वैसे तुम्हें जोकर का कॉस्ट्यूम क्यो बहना है क्या है कि अगली पिच्चर के लिए मैं प्राक्टिस कर रहा हूँ मैं थैट अक्टर हूँ ना मैं कौन सी पिच्चर? वो क्या है कि अभी तक अगुठा लगा के साइन नहीं किया है मेरे लोग उनसे बाचीत कर रहे हैं प्रीमेर की टिकेट तुम्हें फ्री में मिल जाएगी, अच्छा ट्रेलर देखो, मौन्टी बजाएगा सबकी घंटी बस, बाकी इंटर्वल के बाद, रुको रुको मैं अभी आती हूँ, अरे सुनो, ये तो बता दो कि मैं कहा पर हूँ, यासे निकलना पड़ेगा यार, मे प्राड़ी वाले योगी बाबा को देखा था, सेल्फीज को दिवार पर चिफकाया है, लगता है खेश के वे लोग रहते हैं इदर, ऐसे करने से आपकी तवियत खराब हो जाएगी, कुछ नहीं होगा सुरीटी, बताओ, तुम्हें कुछ कहना था क्या, मैं पेट मंकी वेल, मौम ने मना कर दिया, तो मैं क्या कह सकता हूँ, तुम तो चानती हूँ, मेरी तुम्हेरी मौम के आगे नहीं चलती है, फिर भी आने तो पूछते हैं, अले, भीडू तु यहां कैसे, क्या, मुझे बात कर रहो गया, और ने, तो क्या मैं तर को काड़ा दिखता हो, क्या, पहले अपना आधार काड दिखाओ, आप उनके पास आधार काड नहीं, यह उधार काड है, वो सब छोड़, तु पहले यह बता, कि यह केला तुने चु तुराया नहीं है, उधार पर लिया है, सूच समेच छिलके के साथ वापस दोटा दूगा, समझा गया, अब दिमाग में चाटो, जाओ यहां से, चलो, यह रित दो, पुझे जाना होगा, तु मेरे को धमकी देर लाए, हाँ, वो भी फ्री में दे रहा हूँ, मैं आज भी के उए केले ने उठा था, केले की जान खत्रे में, कोई बचाओ रहे, हरे मैं तो मता कर रहा था, रुको रुको जाओ मत, मैं तुम्हें बचा लूगी, भाग भाग जल्दी, पैरियर का सवाल ने मोटे, यह क्या, यह स्लाइड पे लोग सीडिया के लिए बनाते हैं, यह मॉन्टी, तुम ठीक हो ना, यह खूने के सौसे, सौसे तो चाट लूगा, अगर खूने तो बेहोश हो जाओंगा, क्या, मैं कौन हूँ, कहां बढ़ू, मैं ठीक तो हो जाओंगा ना, डॉक्टर जाइबा, मा मुली से यह चोट है, गबरा क्यो रहे हो, सोफी, स्कूल के लिए देर हो रही है, अब मुझे जाना होगा मॉन्टी, मुझे स्कूल जाना है, तुम कहीं मत जाना, मैं आपको दिखा ताना है वो मंगी, यह रहा है, देखा यह, यह, बलकिल मॉन्टी जैसा दिख और यह, यह तो, बिलकिल मॉन्टी जैसे दिख रहे है, हेलो मंगी, क्या तुम बोल सकते हो, मंगी आप इस दे बेस, मुझे लगा तुम मू से बोलोगे, उसने मेरा वॉलेट चुरा लिया दूर हटो काडून जाओ हमें परेशान मत करो यह चाह है इसकी पॉट्टी तो नहीं तुम्हारा शक बिल्कुल सही है मैंने ऐसा सुना है इसे वो पसंद करते हैं उसी पर फेंटते हैं यह चाहिए यह चलो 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 यह पर चलते है यह अभी काम करेगा यह किसी काम का नहीं है ऐसा होता है सर शुरू शुरू में ऐसा होता है सर अच्छा चुटकी तुम्हारी यह फैमिली भी है ना ? मेरी माम है डाड है और भाई इथन है यह तो सही है मैं तुम्हारे साथ रहकर फैमिली के बारे में बहुत कुछ सीख सकता हूँ तुमनों ज्यादा ओरेक्टिंग करते हो पर मैं अंडर प्ले कर लूँगा अच्छा यहां पर रहने के लिए थोड़ा डिस्काउंट डिस्काउंट मिले गया या नहीं मुझे नहीं पता शर्मामा छुटकी बोल कितना चाहिए दस डॉलर्स आज कल के बच्चे बहुत शाने हो गए छुटकी बात यह कि मैं अपना वॉलेट लाना भूल गया हूँ तुम दूसरी तरह भी पे कर सकते हो अच्छा कैसे तुम बहादूर हो ना मॉन्टी बहुत बहादूर हूँ एक बार एमोशन में बाग के दूर गया बहादूर तो तुम मुझे जिमनास्टिक सिखा सकते हो आहा ठीक है ना विल्कुल सिखाऊंगा देट अले यहां पर इंटरनेट भी नहीं है दिन मर बैठकर करूँगा क्या चलो सुफी सुजाओ चलो लेट जाओ गुड कर डाड सुफी से कहो मेरी चीजों को हाथ ना लगाए और मेरी जेली बिंस को ना खाए प्लीज सुफी आएंदा इसा मत करना पर मैंने ऐसा नहीं किया सच में डाड तुमारे भाई को घर से निकाल देना चाहिए बहुत तंकरने लगाया तुम्हे नहीं मॉंटी ऐसा कुछ मत करना प्लीज वो मेरा भाई है वो थोड़ा एरिटेटिंग है पर मॉम कहती है कि टीनेजर्स अक्सर ऐसा करते हैं पर वो मुझे बहुत प्यार करता है हाँ मैने भी सुना है कि इस उमर में बच्चे लोगों में बहुत केमिकल लोचा होता रहता है गुदनाइट मॉंटी क्या क्या सरकार सही कहती है जल है तो जीवन है बात बात में बात टब में बात ही नहीं कर पा रहा हूं वाह क्या जाग वाला टब है इसमें तो बहुत मज़ा आएगा घस घस के नहाओंगा हाँ मॉम मैं बिल्कुल ठीक हूँ हाँ काम बहुत था ओई लगता एंडर्ग्रावन रोना पड़ेगा सोफी की पढ़ाई ठीक चल रही है हाँ पर मॉम मुझे उसे पढ़ाने का वक्त ही नहीं मिलता है नहीं उसका यहाँ एक भी दोस्त नहीं है हाँ मैं जानती हूँ हाँ हाँ मैं भी यही सोच रही थी कि उसे किसी हॉबी क्लास भेजूँ अगर वो ऐसा करेगी तो उसके लिए अच्छा रहेगा मॉम ओके हाँ हाँ ठीक है मॉम थैंक्स है आंटी ने तो सच में धो डाला कहां जाओं शूटिंग के लिए आफ्रिका यह कैसी आवास थे हम वकील अपनी कुर्सी पे बैठता है दाया हाथ उठा के कहता है कि तुम कहो जो कहोगे सच कहोगे सच की सवा कुछ नहीं कहोगे और गवा डर जाता है क्या बखवास लिखा है इसे पढ़के तो पड़ा दिखा आदमी सोचे के मैं अन्पर क्यूं नहीं हूँ सूपर हीरो पे बहुत पिक्चरें बन चुकी हैं क्या लिखूं लिखना वही चीए जो तुम्हें आता हूँ हाँ एक काम करता हूँ मंगीस पे ही लिख देता हुआ वाओ क्या यह सब मैंने लिखा है ठीक है छुटकी तुम पहले कर सकते हूँ मैं जाओ ने ने मैंने कर सकता अगर मुझे चोट वोड लग गई तो मेरा ओडिशन भी तो है देखो मैं एक एक्शिन हीरो हूँ अच्छा एक बात बताओ जम करने से पहले तुम क्या सोचते हो मांटी कि मेरे बाल तो ठीक है ना पर तुम्हारे केस में तुम नीचे मत देखना कहीं दूर किसी चीज पर फोकस करो और तुम्हारा काम हो जाएगा अरे वाँ चुटकी क्या बात है बहुत अच्छा है फोकस फोकस कोई बात नहीं चुटकी कोशिश करती रहो कोशिश करने वाले की हार नहीं होती है रोमियो ने जूलियेट से कहा कि वो उसकी रक्षा करेगा और उसे किसी भी चीज से डरने की जरूरत नहीं बास ओ टॉर्चर बरदाश्ट नहीं होगा यार अरे नहीं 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 तुम शेक्स्पियर को ऐसे रीड कर रहे हो जैसे वो कोई रेसिपी बुखो अपनी रीडिंग में जान डालो इथन इसमें एक्सप्रेशिंज एम्फिसाइज और स्टोरी टेलिंग चाहिए तुमें सुनकर तो नीन आ रही है मैं मॉन्टी हूँ और मैं तुम्हारी बेहन के डॉल हाउस में भाड़े पर रह रहा हूँ मॉन्टी प्रॉम मंकियाप किस चीज का फेस पैक है इसमें एवकाडो क्यूकंबर बनानाज है इससे मेरी तुचा खिल जाती है देखो मुझे पता है कि तुम शॉक्ट हो कि इतना बड़ा स्टार तुम्हारे घर पर है पर मैं यहां जितने भी दिन हूँ मैं यह नहीं देख सकता कि तुम शेक्स्पिर की खेली उड़ाओ ऐसा नहीं हो सकता अरे या रब इतनी जल्दी हार मत मानो अच्छा अच्छा एक काम करूँ मुझे बताओ कि तुम यह शेक्स्पिर आखिर पढ़ना क्यों चाते हो आखिर माजरा क्या है दरसल क्लास में एक लड़की है जो जूलिट प्ले कर रही है अरे बिटा रुगजा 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 इसका मतलब मामला दिल का है अरे वाँ प्यार के चक्कर में शेक्स्पिर का अपले बहुत अच्छा हो जाता है मालू है लड़किया तो दीवानी हो जाती है इसमें मैं तुम्हारी मदद करूँगा पूरी पूरी एनर्जी स्क्रिप्ट में डाल दी है और मैं अंदर से इतना खोकला हो गया हूँ कि मुझे एक एनर्जी ड्रिंक की जरूरत पढ़ गए थी चलो मैं तुमें स्टोरी सनाता हूँ नहीं पाप में संभल के संभल के तेरी मुने कर दिखाया मौन जी मिलकुल तुम नहीं किया चटकी रोमियो रोमियो मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ मैं भी यही सुनना चाहता था मैं भी सिफ तुम्हारा हूँ ये क्या बात हो दिल की बात कहने के बात कोई लड़का हसता है क्या मेरे दिल को क्या चूता है अरे हां बना लास ये रहा तुम्हारा गिफ्ट ये क्या है ये लग कुछ हैली नहीं खाते है क्या चलो इसी से गाम चला दूँगा है आम स्ट्रेट तुम देख सकते हो कि बनानाज बहुत हैल्दी है और इनसे भी एक एनेजी ड्रिंक बन सकती है तो आज से यही एड़ होना चाहिए आज डाइडिंग गई तेल लेने के लिए मस्त है न और फिर रोमियो ने जूलिट से कहा ओ माइ गाट यह बहुत मुश्किल है मुझसे नहीं होगा हाँ सही का तुम और शेक्सपियर ऐसे हो जैसे इस्ट और वेस्ट दिन और रात बली का बकरा और का साई अरे यादा गया तुमने सेवेर्नोवा डिवेर्जोर एक का नाम तो सुना होगा शेक्सपियर का कजिन है राइट हाँ सही जवाब क्या वाकई मैं नहीं रे वो एक फ्रेंच आदमी था जो बहुत अच्छा बुलता था और उसकी लंबी नाक थी लोग उससे दूर दूर से देखने के लिए आते थे उसकी मीठी बोली लोगों पे जादू कर देती थी उसने एक लड़की को प्रपोस करने में एक लड़के की मदद की थी मैं भी भाई करूँगा बस फर्क ये होगा कि वो बहुत जादा बात सूरत था और मैं एक लम डाशिंग हैंसेम हो काला ठीका लगा दो कोई नजर न लग जाए ओके पर कैसे ये लो पहन लो एने ठीक है मैं तुम्हें कॉल करूँगा तुम्हारा नंबर के और हाँ मेरा रिचार्ज करवा देना तुम मेरी बात सुनोगे तो लड़की पड़ेगी नहीं तो किसी और लंगूर के हाथ वो अंगूर लग जाएगी समझे क्या डायलोग मरा वाप ओ जूलियेट तुम ही हो मेरे सपनों की रानी तुम्हारे बिना नहीं उतरता है मेरे गले से पानी इससे और बहतर हो सकता है वेल ड़न अलेक्स वेल ड़न अब इससे कॉन टक कर देगा अब नेक्स है एथन एंड्रूज एथन एंड्रूज ओ क्या टाइमिंग है मौन्टी तुम कहा हो शुरू करो इथन तुम कहा थे लेफ्ट मूर के देखो मैं तुम्हें देख सकता हूँ यह सुनेहरी धूप जब तुम्हारे शेहरे पर पड़ती है तो तुम खुबसूरत लगती हो अब एक घुटने पर बैठ कर जूलियट की तरफ देखो जब मैं तुम्हें देखता हूँ तब मुझे कुछ याद नहीं रहता तुम सिर्फ और सिर्फ मेरे लिए बनी हो वाट अप परफॉर्मेंस क्या बात है चागया छोकरे ठोको ताले देखें मेरे पास आपकी हर प्रॉब्लम का सल्यूशन ऐसा बताओ कैसे हाई अव्रिबारी मैं हूँ आपका प्यारा मॉंटी मॉंटी आप प्यो और फिर जूम उठो मॉंटी वापस चाहिए हाई फेर एक फैमली में अंदर की प्रॉब्लम सॉल्स करनी पड़ेगी चल मॉंटी काम पे लग जा हेल्प चाहिए ना मैं कर सकता हूँ ना हेल्प मॉंटी क्या तुम वाकई में हो ku Amor कहीं मैं कोई सपना तो नहीं देक रहा हूँ कहीं मैं स्टोडी लिखने के वज़े से स्ट्रेस में तो नहींAy complement कहीं मैं अपने होश तो नहीं का बाए है और होश में आंग अरो समझे saf पताये तुम्हारे है dwa zuh मंकी मैं अच्छा मैं मॉन्टी हूँ, मेरी दर्ध भरी कहानी बहुत लंबी है इसलिए आज नहीं सुनाँगा जैसे कि मेरी स्टोरी? मेरी नहीं, हमारी स्टोरी क्या कि मेरे अंदर के एक्टर के साथ एक लाजवाब राइटर भी है तो कानी क्या है? कानी है एक मंकी की जो इस तर्द भरी दुनिया में अपनी जगा बनाने के लिए मेहनत कर रहा है वो चाता है पैसा, रुद्बा, शोहरत और फिल्म स्टार्ज वाली चकाचक लाइफ बस उसका इतना सा ही खुआब है तू फिल्मिया मैं कई सालों से एक अच्छे रोल की तलाश में बैठा हुआ था पर फिर मैंने सोचा कि हाथ पे हाथ धरे बैठे रहने से कुछ नहीं होगा इसलिए मैंने पिच्चर लिखनी शुरू कर दी इस हाथ से ओके, दाएं हाथ का कमाल है मैं भी अपने दाएकान से सुनूँगा क्लाइमेक्स से पहले पूरा परिवार मॉल में शॉपिंग करने के लिए जाता है येस, बहुत अच्छा इडिया है और फिर माक का कैरेक्टर आएगा और वो कहीगी बेटा सुएटर पहिन लो तो मैं ये जैकेट कहां से मिली, अच्छे लग रहे हो ये वाली, बादाम खाया करो पगली, भूल गई, अपनी अनिवरसिर पे तुमने मुझे गिफ्ट दी थी अफकोर्स मझे याद है, मैंने तो गिफ्ट दी थी, क्या तुम स्टिप लेख रहे हो ये तुम्हारे डेस्क पर क्या है? ओ, ये एक मंकी है, मैं इसे अपनी डेस्क पर रखता हूँ, इंस्पिरेशन के लिए स्टोरी लिखते वाँ ये तो बिल्कुल रियल लग रहा है, ऐसा है मंकी मैंने स्टोर में देखा था ओ, हमें सोफी के लिए क्रिस्मस पर लाकर देना चाहिए, उसे हमेशा से एक मंकी चाहिए था तुम्हें ये कहां से मिला? मैं वो जॉगिंग कर रहा था, और किसी ने इसे कचरे में फेंक किया था, मैं इसे उठा कर लिया मुझे ही बहुत स्यादा पसंद आया, हम इसे सोफी के रूम में रखेंगे, कम से कम रियल मंकी के जित तो नहीं करेगी तुम्हारा इस बारे में क्या कहना है? मैं इसे ले जाओ? नहीं, हनी, जब मुझे लिखते वक्त आइडियास नहीं आते हैं, तो मैं इसे गले में लेके लोरी गाता हूँ इंस्पिरेशन मिलती है, इस रत का फालो दा मत करो अब यह देखो, चाहे कोई मुझे मंकी कहे, कहने दो जी कहता रहे, हम उड़ते रहेंगे आसमानों में गोल घूमते रहे उप्स, मैं इसे उठा लेता हूँ ओके हनी, मैं तुम्हारा स्टफ मंकी नहीं लेकर जाओंगी तुम्हे थोड़ा आराम करना चाहिए, पूरी रात जो लिख रहे थे ओ नहीं नहीं अब जो मैं रुका तो मैं रुक जाओंगा, मुझे मत रोको मुझे थर्जडे को पब्लिशर्स को ड्राफ देना स्वीड़ी ओके ओके, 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 ओके पहले ही खत्म हो जाती है, बाजवे फिल्म की एंडिंग क्या है? ओ तेरी एंडिंग, अज़े हाँ, उसके बारे में तो सोचा है नहीं, ए चोड़ो तुम ही लिख देना, पर याद रहे कि सबको हैपी एंडिंग अच्छी लगती है हम अलग अलग जाते हैं और सबसे बेस्ट्री ढूणते हैं, ओके क्रिस्मस मुबारक हो मैं अभी आई ओ टेलर, तुम यहाँ क्या कर रही हो? मैं अपनी मॉम के साथ आई हूँ, क्रिस्मस ट्री खरीदने के लिए ओ, अच्छा, मैं भी अरे यही मौका है इतन बेटा लोहा गरम है, मार दे हाँ थोड़ा मेरी मॉम हर साल हमारे घर पर बहुत बड़ी क्रिस्मस पार्टी और्गनाइज करती है ओ, ओके चा कर रहे हो उसे घर पर इन्वाइट करो तो क्या तुम जाना, मतलब गाना, आना पसंद करोगी हाँ, मैं आउंगी होके कूल चलो बेटा, आगे जो करना करो मैं हुन सोफिया तो जा रहे हैं ट्रेन की राइड पर ये मैं तो जानी पैचान लगती है ओ, इस अकेले-केले वाले बंदर का तो कब से इंतजार था छुटकी, एक प्रॉब्लम हो गई है तोरी का विलेन लॉट आया है ओ, मेरा जौमी रोई पक्तना उसे नेलगारी चुकचुक ने, ठुक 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 चालू एज बच्चों, मुझे करस्नस्ट्री मिल गई यहां पर क्या हुआ बड़ी मुश्किल से बच कर आया हूँ दोस्तो मॉन्टी तुम मॉन्टी को जानते हैं पे चलो कहारी में ट्विस्ट आही गया मैं इतनी टेंशन में था कि अगर तुम्हें बता दू कि मैं और मॉन्टी मिलकर ये स्क्रिप्ट लिख रहे हैं तो तुमनों सोचगे मैं पागल हो गया हूँ मेरी क्रिटिविटी इनके काव आई और मैं भी मॉन्टी के बज़े से रोमियो जुलिट प्ले कर रहा हूँ तुम्हारा टीचर बहुत अच्छा है अरे आओ वो तो मैं ही हूँ इसी ने मुझे बैलेंस करना सिखाया डैट बैंक बैलेंस तो था नहीं तो सोचा की यही बैलेंस कर ले लेकिन हाँ एक बात का ध्यान रखना हम मॉम को अभी कुछ नहीं बताएंगे सही बक्ताने पर हम उन्हें सप्प्राइज देंगे उन्हें अच्छा लगेगा रुको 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 मैं और टाइम वेस नहीं कर सकता मैंने बच्चों से कहा था कि मैं थोड़ी देर के लिए ये सब करने वाला हूँ अरे मेरा बच्पन से सपना था कि मैं दुनिया का सबसे पहला मंकी सूपरस्टार बनूँ उसके लिए फैमिली वेल्यू सीख ली तो अब चलता हूँ मेरा बाई कम से कम मेरा प्ले तो देख लो और मेरे शुका क्या होगा मॉन्टी तुम्हें क्या लगता है तुम्हें ऐसा एमोशनल चेहरा बनाओगी और मैं मान जाओंगा अरे मैं अक्टर हूँ ऐसे चेहरे मैं रोज बनाता हूँ समझी तुम्हारा पफॉर्मन्स ज्यादा अच्छा है पर मैं पहले ही बता रहा हूँ मैं थोड़ी देर के लिए ही रुकूँगा मॉन्टी जो मंक्यप का ब्रैंड एम्बसिटर है वो पिछले कुछ दिनों से गायब है और पुलिस भी उसे धूर नहीं पा रही है मैं यहां मंक्यप के स्टूडियो से मॉन्की के एक खास फ्रेंड और ट्रेनर डेश्मन्ट और मंक्यप के डिरेक्टर स्टैंड लेवन से बात कर रही हूँ प्राइब सॉरी ओके मैं तुम्हें बहुत मिस कर रहा हूँ मॉन्टी हाँ बिल्कुल तुम्हें बहुत प्यार करते हैं तुम्हें स्टॉबरी आइस्क्रीम बनाऊंगी हाँ ओके चलो मिलते हैं इन दो का क्रिस्मस वांटी के बगेर अधूरा है इसके आप लोगों से बिंती है कि उसे धूनने में हमारी मदद करे दूरने वाले को इना मिलेगा मंकी आपको बनाना मैं है एल्ट जॉन्सर प्रॉप ई टीवी अब मैं जानता हूँ कि पांच्व हजार के नोट नहीं चल रहे हैं तो एडवांस देने में थोड़ी दिक्कत होगी लेकिन अगर आप दस हजार का भी चेक दे दें तो वो क्याना मैं थोड़ा क्रियेटिवली लिख पाऊंगा अरे ऐसे थोड़ी पटाते हैं इस तरह तो ये किसी मंकी को बनाना भी नहीं बेच पाएगा आहां पता है एंडिंग थोड़ी ड्रमाटिक हो सकती थी अब ठीक है मैं री राइड करके एंडिंग वापिस से भीजता हूँ थैंक्स हाई मैं सांट्रा बोल रही हूँ हाँ मैं बोल रहा हूँ जॉर्ज एम क्यूरियस अच्छा ये बताओ क्या मैं तुम्हें सेंडि बुला सकता हूँ अच्छा ठीक है अफकोर्स तुम्हारी आवाज है इतनी अच्छी तो मैं तुम्हें ब्यूटिफल सेंडि बुलाओंगा तो Sandy बात ये है कि जिस script की बात हो रही है उसकी काफी demand है सच में काफी competitors script की भारी कीमत देने के लिए तैयार हो गए है और मुझे नहीं लगता तुम्हें script को गवाना चाहोगी है ना Sandy और क्या मैंने का आना ये script बहुत demand में है इस script पर film ही नहीं book भी publish होगी million copies पब्लिश हो सकती है और ending का क्या अच्छा वो rewrite करा लेंगे जिसमें होगा ठेर सारा masala, drama और action अरे तुम उसकी चिंता मत करो Sandy मुझे लगता है तुम्हें production house से बात कर लेनी चाहिए जल्दी से जल्दी shooting स्टार्ट करते है देखो producer आएगा, पैसा फेकेगा, तमाशा शुरू होगा पैसा online transfer करना काज नहीं लेता पैसा मिलेगा तो script मिलेगी जी क्या चलो रखता हो phone Monty आए बच्चा पाटी, अरे क्या है कि मेरे पास पहनने के लिए कुछ है नहीं, इसलिए तुम ही लोग जाओ ठीक है छुटकी क्या कमाल का सूट है, कहां से मिला यह तुम्हें मॉंटी तुम्हें तो best दिखना ही होगा अब तक मुझे कभी किसी ने इतनी अच्छी चीज नहीं दी अब तुम हमारी फैमिली का हिस्सा हो कौन मैं, फैमिली का हिस्सा, अरे क्या बात कर लिया चुटकी तैंस, अच्चा पच्चा पाटी, एक काम है जिसमें मुझे तुम दोनों की मदद चाहिए हाँ, क्यों नहीं वाउ, मुझे जगा पसंद है मेरी क्रिस्मस भाई लोग ओ देखो तो देखो कौन है, सूट बूट में आया का नहीं है वैन बजाने को, वो तो बाद में पता चलेगा कि किसका बचता है स्वागत है, इस सदी के सबसे बड़े ड्रामे बास का तुम यहाँ क्या कर रहे हो? लगता हमारे लिए कोई सप्राइज लाया है बस क्रिस्मस विश करने के लिए आ गया ये लो भाई, शायद तुम्हें अच्छा लगेगा देखो इस ड्रामे बास का नया ड्रामा प्रेजेंट्स लेकर आया है ओ, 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 ये क्या, नया वाला आइफोन अरे सब के लिए एकदम थमाल गिफ्स लेकर आया हो, देखो मुझे तुम्हारा तोफ़ा नहीं चाहिए तुम हमें तब छोड़कर चलेगे जब तुम्हारी हमें बहुत ज़्यादा जरूरत थी, मॉंटी तुम हमें खरीदना चाहते हो पर अब मैं बदल गया हूँ, सच में मेरा यकीन करो मैं अब एक फैमिली मंकी बन गया हूँ ओ, हाँ, देखकर तो लगता है, लेकिन जो कुछ हुआ, उसे इतनी आसानी से भूल जाएं ये तो हमारे लिए बहुत मुश्किल होगा अब इस सब के लिए बहुत देर हो चुकी है मॉंटी अब तुम चले जाओ सायो नारा, दुआओं में याद रखना ये दुन्या अब तुम्हारी नहीं रही तुम्हारी असली दुन्या तो अब सिर्फ और सिर्फ हॉलिवड है तिमाख खराब हो गया था मेरा जो मैं यहाँ पर लोटाया उफ, जा रहा हूँ मैं यहाँ से हे, मॉन्टी हाँ बोलू मिर भाई, ये सुना म्यूजिक, तुम्हारी जादी की खुशी मैं अच्छा चिट्थी लिखना, अरे कहाँ, आजकल तो फेस्बुक का जमाना है लाइक करना मेरी फोटो तुम ठीक हो हाँ हाँ बिल्कुल ठीक हो, वैसे भी मुझे ये फैमिली वेमिली के चक्कर से ऐलर्जी है मैं उस टाइब का हूँ ही नहीं, चलो छोड़ो, जल्दी से शो देखने चलते है अच्छे, किससा ट्रेस पहना है दुम्हें अस्त्री सूपर स्टार छुप छुप के रेड कापेट पर चलपा है हाई, कैसे हैं आप? मिस्टर हाट, मिस्टर एंड्रियू, आप बहुत अच्छे लग रहे हैं यह है मिस्टर हाट, हाट्स टॉर्ज स्टोर के चैर्मन और मिस्निस एंड्रियू इपरेसिदेंट Mr. Hearts, आप इस Annual Show को हर साल और्गोनाइज करवाते हैं, क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? बिल्कुल सही, इससे हम हर साल बच्चों में खुशिया बाटने की कोशिश करते हैं, Merry Christmas बहुत ही खुब, हमें Hearts का ये गाला शो बहुत अच्छा लगा, आप क्या कहना चाहेंगी? ओ, थैंक यू, मुझे इस Annual Show का हिस्सा बनकर बहुत अच्छा लग रहा है, क्या अपनी फैमिली को थैंक कहना चाहती हूँ, जिनकी वजह से मैं यहाँ पर हूँ ओके, मॉन्टी, तुम यही रहना, मैं तुम्हें सोफी के फोन से कॉल करूँगा और कभीने कभी तुम्हें मेरी मदद के बिना उससे बात करने ही पड़ेगी, बिटा चलो, ठीके, बाद में मिलता है इतनी जबरदस पार्टी देखकर मुझे रा नहीं जा रहा, चलो, इस पार्टी में जान डाली जाए सौरी, लाइन मैं नहीं आरा पर बहुत जोरूर्टी प्यास लेगे वो, यहाँ पार्टी क्या करा है इला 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 निम्मू पानी पता है मैंने भी एक बार इसी बड़ी पार्टी दी थी और फ्रूट पंच के लिए क्या रखा था मालूम है गोले वाले का बरफ लिया पिगला दिया और वो बरिया फ्रूट पंच नोबस हो रहे हो हाई इधन हे टेलर तुम बहुत खुबसूरत लग रही हो थैंक्स तुम भी अच्छे लग रहे हो ये जगा कितनी खुबसूरत है ना ये मेरी बहन सोफी है हाँ हम पड़ोसी है राइट मैं इसे जानती हूँ हाँ हम तो रोजी मिलते हैं वो भी कई बात सोफी जल्दी जाओ मॉन्टी को ले आओ मिस्टर कपेलो हाई हाँ वर यू हाँ गोज तुम कैसे हो थैंक्यू ज़रा देखो तो ये मंगी कितना क्यूट है वहाँ दद्दो जितने बेहुकूफ देखता हो उतने हो नहीं ये तो बोलता भी है ये जो फिल्म है ये इंसानी रिष्टों के बारे में है इसलिए मैं चाहता था कि बात करने के लिए रुकता जरूर पर मेरे किस्मत मुझे पुकार रही है अब दिखाऊंगा अपना चेल्मा मॉन्टी तुम कब सुद्रोगे मॉन्टी पार्टी में गूम रहा है और उसका फून भी उसके पास नहीं है अब ये मॉन्टी कौन है? वो हमारा पैट मंगी है एक मिनट रुको तुम्हारे पास पैट मंगी है? वो अब हम तुम्हें क्या और कैसे बताएं? वो एक लंबी कहानी है हमें उसे डूढना होगा चले अटेंशन ऐसे किसी को मैं सलाम नहीं टोगनेगा नहीं क्या था? ओ वाव हम बात कर रहे हैं मंक्यप के स्टार से ये तो कुछ भी नहीं है अगले साल जो मैं फिल्म करने वाला हूँ न उसके लिए मुझे ऑसकर मिलने वाला है कीप रोलिंग, कीप रोलिंग बात ये कि मैं अगले साल एक फैमिली ड्रामा करने वाला हूँ और उस फिल्म का नाम होगा होम एक मंदिर जिसे डिरेक्ट करेंगे जिमिल एंड्रूज और अपकोस ही रो तो मैं ही होंगा और मैं बता रहा हूँ ये मुवी सारे ब्लॉक्बस्टर रिकॉर्च तोड़ देगी ये क्या? क्या हुआ? मॉंटी का इंटर्व्यू उस मंकी अपका नाम सुनके मेरा स्थर बुखने लगता है मैं आप लोगों को ये बताना चाहूंगा कि ये चैरिटी शो अब तक का बेस रहा है थैंक्स तो यू मैडम प्रेसिडेंट मुझे वो टॉकिंग मंकी बड़ा प्यारा लगा I'm sorry क्या आपने मंकी कहा? हाँ वो मैं भी आदाँ मुझे जोर की लगी कंट्रोल नहीं हो रहा है क्या शानदार गाड़ी है ऐसा लग रहा है कि ये गाड़ी सिर्फ और सिर्फ मेरे लिए ही बनी है आपको इंविटेशन कार्ट दिखाना होगा इंविटेशन कार्ट? तुम इंविटेशन कार्ट लाए होना? अरे यार गाओ बसने से पहले चोरु जखके आ गए है आप दिना इंविटेशन कार्ट दिखाना होगा तब बोलो बेबी डॉल लॉंग ड्राइव पे चलना चाहोगी मेरे साथ कहा बचकर जाओगे मुझसे? मॉन्टी, प्लीज हमारी बात सुरो, हमें तुमारी जरूरत है दूम मचाले दूम, मचाले दूम मॉन्टी, रुख जाओगे मॉन्टी, बात सुरीएस मुझे नहीं जानते, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूआँ आज कहा जाओगे मुझसे? रुख जाओगे मुझसे? अपन्दर की ओलाच मौची अजा मौची मौची हो भी हो जो," आपन गो मुची हो अगर में मौची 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 प्शॉ कि अधिक है कि अधिक कि अधिक कर सकूंँ तो मुझे पच्कें ही बांटी तो मुझा बच्क हिए तुम तो मुझे पच्कर नहीं या सकते मांटी त्यान से सुपें मॉन्टी मॉन्टी तुम चीक तो हो हमें शुटिंग करनी है मॉन्टी मॉन्टी तुम ठीक हो ना हाँ मैं तो एकदम ठीक हूँ पर मुझे इस पार्टी का हाल कुछ ठीक नहीं लग रहा है वो कहते हैं ना बदनामी सही पर हमारा तोड़ा नाम तो हो गया लगता है चाइना का माल था बताओगी ये क्या हो रहा है नहीं मिस्टर हार्ट मैं नहीं चानती कोई बताएगा मुझे क्या हो रहा है आप लोगों की हिम्मत कैसे हुई मेरे मॉन्टी को मुझे चुराने की ये मांटी मेरी अमाना है ओए पेट के गोडाउन हिम्मत है तो मुझे से बात कर चल आजा दो दवात हो जा चल तो मुझे ललकार रहे हो आप मुझे फाट कर रहे हो कबाँ हमने उसे चुराया नहीं है वो अपीस अपनो को जीना चाता है मेरे पास ये कॉंट्रेक्ट है जिसमें लिखा है कि ये मंकी सिर्फ मेरा है ओफिसर ये कोड का ओडर है और हमें इसे मानना ही होगा आम सॉरी ये तो बिलकुल सही कर रहे माफ कर देना बच्चा बाटी शायद मैं एक फ्रॉड ही हूँ अक्टर तो बिलकुल नहीं हूँ अपना ख्याल रखना बच्चू चुटकी आए हेट टियर्ज रे चलो यहाँ से नहीं मचाओ प्लीज डैट कुछ कीजिए मौटी हमारा फैमिली मेंबर है आम सॉरी मैं कुछ नहीं कर सकता वो उसकी प्रॉपर्टी है मौटी को एक खिलोना नहीं है वो एक रियोल मंकी है जिसकी रियोल फीलिंग से बिलकुल हमारी तरह मौटी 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 मैं समय मिस करूँगी क्या तुम में से कोई मुझे ये बताना चाहेगा कि एक टॉकिंग मंकी इतने दिनों तक हमारे घर में रहा और मुझे पता ही नहीं मॉटी सिर्फ एक टॉकिंग मंकी नहीं है मॉम वो मेरा बेस्ट फ्रेंड है उसने मुझे सिखाया कि हुजाई से कभी मत दर न आपको ये भी नहीं पता कि सोफी अपने जिमनास्टिक्स में बहुत अच्छा कर रही है और शायद आपको इस बात का भी नहीं पता कि मैं रोमे और जूलेक में लीड कर रहा हूँ और मैं उसके बागर अपने इसकर पूरी नहीं करता हूँगा आपको बता देते तो क्या आप हमें डाटती नहीं मौम खुच्टिक्त है तो कि बहुत अच्छा कि अजके बहुत आखाए काट इसकी चेहरे पर इमोशन्स क्यों नहीं दिखा है जब यह सुनेरी धूप तुम्हारे चेहरे पर पड़ती है तुम बहुत ही खुबसूरत दिखती हो जूलियेट मैं आज एलान करता हूँ के तुम सिर्फ और सिफ मेरी हो अगो यह तो बहुती तगड़ा कांट्रैक्ट है अगर मैं इसे पूरा नहीं कर पाया तो मुझे वान थाजन डॉलर्स देने पड़ेंगे हाई सोफी हमें मौन्टी को वापस लाना होगा तुम आज आफिस नहीं गई? नहीं मैंने मिस्टर हार्ट से बात की और उन्होंने कहा कि मैं उनकी फैमली की तरह हूँ तो मुझे उन्होंने एक महिने की छुट्टी दे दी ताकि मैं अपनी फैमली के साथ वक्त बेता सकूँ ओ यह तो अच्छी बात है मैं अपने काम में इतनी बिजी रही कि तुम्हारे स्क्रिप्ट खत्म होने पर मैंने तुम्हें कांग्रेच लेट तक नहीं किया कोई नहीं है मरे पबलेशर का है हाई सांडरा ओ सौरी तुम्हें सांडी बलाऊ न मेरा एजिन बहुत नेगरशेट कर रहा है मेरा एजिन कोई है हाँ हाँ कोई कोई प्रॉब्लम ही मुझे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है दाट्स फाइन ओके, बाई, थैंक्स पताओगे क्या बात है उन्हें मेरी स्क्रिप्ट बहुत ज़्यादा पसंद आई है और तो और वो चाहते हैं कि मैं उसे डिरेक्ट करूँ उसने का कि मेरे एजेंट ने बहुत ज़्यादा नेगरेशेश इसकी तुमारे एजेंट कौन है? हम उस दिन मॉन्टी के साथ आप लोगों को गिफ्स देने के लिए आये थे तुम बोलते हो मुझे पता है? ना, हम नहीं बोलते हैं अच्छा अच्छा बता आप बात क्या है? मॉन्टी तकलीफ में उसे आपके जरूरत है ओ प्लीज बस करो हम उसे ट्वीटर पर फॉलो करते है उस साफ साफ कहता है कि वो चिडिया घर के जानवरों से बहतर है मॉन्टी आप लोगों से बहुत प्यार करता है सच में और तुम लोग उसकी फैमिली हो और फैमिली तो हमेशा मुश्किल में साथ देती है मॉन्टी मुसीबत में है उसे तुमारी मदद चाहिए ठीक है ठीक है मैं यह मानती हूँ कि हमने मॉन्टी के साथ बहुत बुरा किया तो प्लीज आप हमारा साथ दीजिए और अपने भाई को बचाईए हम उसे बचा सकते हैं प्लीज मैं उसके साथ हूँ अरे तुम हो तो तुम जाओ ना मुझे परिशान मत करो मुझे पहले से बहुत सारे काम है देखो भूलो मत हम सब साथ साथ है हाँ ठीक है ठीक है सब साथ है मैं भी, चलो उस ड्रामिबास की जाकर मदद करते है बस एक प्रॉब्लम है, तुम लोग यहां से बाहर कैसे निकलोगे तुम भी न, हम जो चाय वो कर सकते है हम रास्ता निकाल लेंगे, हम कोई एरे गैरे मंकी नहीं है हम मॉंटी से कहीं ज्यादा बढ़कर है हमारे पास बाहर जाने की चाबी पहले से है सोफी माम डैड हम मॉंटी को बचाने जा रहे है चलो साथी, चलो अब हम क्या करें? हमें अंदर जा नहीं होगा पर कैसे? हम लोग अलग हो जाते हैं क्या तुम लोग दिवार को पार कर पाओगी? तुम बस देखते जाओ, हम क्या करते हैं? जाओी व क्या क्या है हम ढग्या क्या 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 है हमेरे उन लुम ह Nicholas तुम यहां हो मौंटी सोफी अज़े तुम लोग यहां पर क्या कर रहे हो बच्चा पाटी तुम लोग यहां पर कैसे आ गए हम तुमें लेने आये हैं दोस्त पता है मेरी मां हमेशा कहती थे कि पैसा और उत्वा आता जाता रहता है पर फैमिली हमेशा साथ रहती है मैं यह बात तब तक नहीं समझा था जब तक तुम लोग मुझे मिले नहीं थे मोना मेलोडी मौर्ट तुम भी मुझे ले जाने आयो मौन्टी जादा एमोशनल होने के जरुरत नहीं है अब क्लामेक्स आगे है तो बोल देता हूँ हम सब साथ है और हमेशा रहेंगे तेरे साथ रहकर हम भी ड्रामा सीख गए है मैंने तुम्हारी याद में एक गाना लिखा है मैं तुम्हें अभी सुनाती हूँ मौन्टी मेरे ब्रादार मैंने तुम्हे किया बहुत ही मिस्दियार विलावियार ठीक है ठीक है ठीक है भस करो मैलेडी तुम्हारे सुर दिल तक पहुँझ गए पर मेरा गाना अभी खतम नहीं हुआ अभे तो बहुत गाना बाकी है पर मेरा आज उफास है मैं आज के दिन ज़्यादा गाना बजाना नहीं सुनता हूँ सर फ्लीज अतामत करना मॉन्टी बहुत ही क्रियेटिव है असे बहुत मुटिविशन की ज़रूरत है वो लो गारे है मॉन्टी बहुत ही अच्छा एक्टर है हमें बस उससे अच्छे से और प्यार से बात करने है यह चोटी सी मशीन उस मंकी से बढ़िया काम करवाएगी देखना मॉन्टी क्या तुम्हारे पास ऐसी और टीशिट्स होंगी हाँ हाँ देखता हूँ होनी तो चाहिए यू आर फायर्ट येलो ड्रेस वाले दादा अभी चकाचा कपड़े दे कर गया है क्या तुम सब भी वही सोच रहो जो मैं सोच रहा हूँ मैं बताती हूँ अब हम सब इस मॉन्ट की गेम खेलने वाले हैं इसे खोलो क्यों पकड़के दिखा मोटे मैं यहां हूँ अबेव रजगुल्ले यहां तेरे पीछे उन मांकिस का पकड़ाओ ये मुझे प्यवकूप समस्त है मैं इने छोड़ूंगा नहीं कहां जा रहे हो बच्चों हम मॉन्टी को घर ले जा रहे हैं लेकिन उसका घर तो स्कैन में है इस तरफ चलो पागल समझाए क्या जो तुम पर भरोसा करूँगा और कोई आप्शिन है तुम्हारे पास क्या बात बोलिया आजाओ चल्दी करो उस तरफ जाओ सीधा गो किस तरफ जाए मॉन्टी मुझे क्या पता यहां मैं घर का थोड़ी खेलता था इस तरफ चलो देखे सर मैं आपको वान करता हूँ कि आप मॉन्टी से दूर रहे उसे तो मैं बाद में देख लूँगा लेकिन पहले मैं तुमसे नहीं बट लूँ यहां से वचकेर कहां भागोगे इतनी जल्दी नहीं मोटे पहले ना तो ले यह साबून का पानी में लिक्ष है बात इंगे नहीं आया था ना ले नाम बद है अपना जिम और नाटालिया आंड्रूस हम आचली श्ट आम सॉरी लेकिन मेरे लिस्ट में यह नाम तो मौजुद है यह नहीं आचली हम मॉन्टी से मिलने आए हैं हम नट्यों के र्लेटिब्स है ओ अच्छा तो तुम मॉंटी के र्लेटिब्स हो अच्छा मतलब मंकी के मामा हो और यह मंकी के मामा है मामी मामा आप तुम लोग फस गए बच्चियों तुम यहां से भाज नहीं सकते कोई रास्ता नहीं मैं इसने जल्दी हाद नहीं मानता बस एक और धमागा चलो जल्दी भागो यहां से चलो जल्दी भागो यहां से चलो जल्दी हम फस गए सुनो मेरे तुम से कोई दुश्मनी नहीं है मुझे बस मेरा मंकी वापस चाहिए मौन्टी सिर्फ मेरा है मौन्टी तुम्हें जंप करना होगा जैसे मंकी अब एर्फिल्म में किया था तुमने पैरिशूट भी पहना है हां मौन्टी जंप नहीं कर सकता मौन्टी तुम्हें करना होगा हाहाहा वो जंप नहीं कर सकता क्योंकि मौन्टी को उचाहि से डर लगता है मौन्टी तुम हिलनों का चक्कर छोड़ो मेरे पास वापस आजाओ हम दोनों मिलकर जैली विंज कहाएंगे क्या बोलते हो हाहा तुम्हें उचाहि से डर लगता है मैं एक एक्टर हूँ सिर्फ एक्टिंग करता हूँ और मैं अपने खुद के स्टेंज कभी नहीं करता क्या कहा हाहा मैंने कहा था कि मुझे किसी चीज़ से डर नहीं लगता क्योंकि मैं चाहता था कि तुम लोग मुझे पसंद करो हम तुम्हें बहुत पसंद करते हैं क्या सच में सोफी इसन देखो मैं फिर जिवान कर रहा हूँ मुझे मेरा मांटी वापस देदो फ्रीज नहीं सोफी नहीं मांटी पकड़ लिया मुझे पचाया मुझे पचाया मुझे तुम मेरे हीरो हो हीरो अरे छोड़ो भी मेरे जेगा कोई और मंगी होता तो यही करता मुझे मुझे तुमने कर दिखाया मुझे खुशी है कि तुम ठीक हो तुमे एक हीरो हो ये फैमिली वाली फीलिंग सच में बहुत अच्छी लगती है रुक जाओ आखरी बार कहता हूँ मेरे साथ चलो मॉंटी इस पार कोई शरारत नहीं चलेगी तुम सिर्फ मेरी अमानत हो नहीं पस हो गया मैं कई भागना नहीं चाता मैं भाग भाग कर ठक चुका हूँ पहले जू से भागा और उसके बाद अपने ही भाई बेनों से भागा अब नगर भागूँगा तो सिर्फ कहीं पहुचने के लिए अपनी फैमिली के पास क्योंके कोई साथ दे या ना दे फैमिली जरूर साथ देती है देखो कॉंट्रेक्ट में भी लिखा है तुम सिर्फ मेरी अमानत हो मॉन्टी मुझे माफ कर दो दोस्त ये सब मेरी गलती है मैं पैसों के पीछे पागल हो गया था जैजमिन्ट मुझे एक डॉलर चाहिए क्या एक डॉलर? हाँ एक डॉलर ठीक है लो अब मैं आपका एजेंट बन गया हूँ और लोग के मुताबिक मैंने आपके प्रॉपर्टी को वन थाउजन डॉलर में बाय आउट करवा दिया है डिरेक्टर साहब है लेकिन उसके लिए चाहिए वन हंड़िद थाउजन डॉलर और तुमारे पास आएंगे कहां से इतने सारे पैसे मेरे क्लाइंट और मेरे दोस्त मॉन्टी को तुमसे ठुटकारा दिलाने के लिए ये रहा आपका चेक बचना डिरेक्टर साहब लो हम आ गए अब ड्रामे के साथ थोड़ा एक्शन भी निशाना लगाओ और हमला करो तुम लोगों का जवाब नहीं और सिस्टर क्या कमाल का थ्रो था आप मांती तुम्हें कभी किसी लेडी को कॉम्प्लिमेंट करना आया ही नहीं बसकर बसकर इसे जाड़ पर मत चड़ा रसे भाई हम तेरे लिए खुश है और तुम हमारा फेवरेट ड्रामे बाज है जब पता था तुम कमाल करोगे पता नहीं मैं आप सब का शुकरियादा कैसे करूँगा शुकरियादा करना है तो हमारे एजेंट का करो क्या कहते हो क्या मुझे एडॉप्ट कर रहे हूँ ये भी कोई पूछन वाली बात है वी आरा फेमिली तुमने सही कहा था मॉंटी सभी को हापी एंडिंग अच्छी लगती है रुको रुको मुझे एंडिंग के लिए बहुत अच्छा इडिया मिल गया शच में ये तो अच्छी बात है क्योंकि मुझे प्रोडूसर का फोन आया था और वो चाहता है कि हम उनके लिए पिक्चर बनाए अरे वाँ हम पिक्चर बनाने वाले है ये तो बना रहे है मेरा तो ओडिशन भी नहीं लिया भाई और मैं मंकीज की मारी बोन्रों बनूगी मैं जान था ता एक दिन में हॉलिवूड का स्टार बनूगा ये मुझे पिरो बनूगा लेकिन तभी को अच्छीन देना होना है अच्छी अच्छी कर दो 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 कर